तो दोस्तों आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों जैसा कि इस पे एवरीडे थ्री कुछ अपडेट होते रहते हैं, बट आज हम आपके साथ जानकारी शेयर करने आए, साझा करने आए रामलला की मूर्ति की बहुत ज़्यादा फ़ोटो आजकल वायरल हो रही है, तो हमने भी सोचा हम आपको कुछ खास जानकारी देते हैं रामलला की मूर्ति। जैसे कि हम इस पर अपडेट दे चुके हैं रामलला की मूर्ति के बारे में, बहुत सारे प्लेलिस्ट तैयार है, आप जाकर देख सकते हो। तो आप चलते हैं मूर्ति के ऊपर। तो हम आपको मूर्ति की एक एक चीज़ बताते हैं, मूर्ति में क्या खास है। तो मूर्ति तो ऐसे आप देख सकते हो, आप लोगों ने देख लिया होगा, बहुत जगह सुना भी होगा, बट हम आपको कुछ खास जानकारी देते हैं जिस जो आपको पता नहीं होगी, तो हम आपको बताते हैं। दोस्तों मूर्ति करीब 200 किलोग्राम वजनी, तो ऊंचाई इसकी है 4.24 फीट, मतलब 200 किलोग्राम वजन है मूर्ति का। और सौ सौ सात सात मूर्ति की विशेषताएं देखें तो इसमें कई तरह की खूबियां हैं। मूर्ति श्याम शिला से बनाई गई है जिसकी आयु हजारों साल होती है और मूर्ति को जल से कोई नुकसान नहीं होता है दोस्तों। चंदन, रोली आदि लगाने से भी मूर्ति पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा दोस्तों। और साथ ही साथ दोस्तों हम आपको बता दें, मूर्ति का वजन आपको बताया था 200 किलोग्राम और ऊंचाई आपको बताया था 4.24 फीट, जबकि इसकी चौड़ाई 3 फीट है। कमल दल पर खड़ी मुद्रा में मूर्ति हाथ में तीर और धनुष है। कृष्ण शैली में मूर्ति बनाई गई है दोस्तों। रामलला की मूर्ति में और क्या खास है और क्या-क्या चीज़ें हैं इसके अंदर, हम आपको उसके बारीक से बताते हैं। मूर्ति के ऊपर स्वास्तिक, ओम चक्र, गदा, सूर्य भगवान विराजमान है। रामलला के चारों ओर आभा मंडल है। श्री राम जी की भुजाएं घुटनों तक लंबी है। मस्तक सुंदर, आंखें बड़ी और ललट भव्य है। भगवान राम का दाहिना हाथ आशीर्वाद की मुद्रा में है। मूर्ति की भगवान विष्णु के 10 अवतार दिखाई दे रहे हैं। मूर्ति के नीचे एक और भगवान राम के अन्य भक्त हनुमान जी, तो दूसरी ओर गुरु जी को उकेरा गया है। तो दोस्तों जिस मतलब जहाँ पे भगवान जी हनुमान जी उसके बगल में ठीक गुरु जी को भी है। और साथ साथ दोस्तों मूर्ति में 5 साल के बच्चे की बाल सुलभ कोमलता झलक रही है। मूर्ति की मूर्तिकार अरुण योगीराज ने बनाया, जिसकी आप फोटो देख सकते हो यहाँ पे। श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र के अधिकारियों का कहना था कि जिस मूर्ति का चयन हुआ है उसमें बाल तत्व, देव तत्व और एक राजकुमार की छवि को दर्शाया गया है। तो मुझे उम्मीद है आपको यह क्वेश्चन की जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। मूर्ति के बारे में हमने आपको विशेष तरीके से बता दिया है। आप इस वीडियो को जितना हो सके शेयर कीजिए, सभी को बताइए क्या क्या इसमें खूबी है मूर्ति के अंदर। तो आप सभी को jai shri Ram.